राम राम किसान साथियों, मैं आपका अपना सहदेव मातवा मेरे YouTube channel Farmer Talk में आपका एक बार फिर हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे कपास की खेती के बारे में। जुताई से लेकर कटाई तक कौन कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए, कैसी मिट्टी होनी चाहिए, मौसम कैसा होना चाहिए, कौन कौन से छिड़काव इसके अंदर करने चाहिए, कौन सी इसके अंदर खाद डालनी चाहिए, इन सब के बारे में आज विस्तृत रूप से इस वीडियो के माध्यम से मैं चर्चा करूँगा। और आपसे मैं वादा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के पश्चात आपको कपास की खेती से संबंधित और कोई वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं होगी। और एक जरूरी सूचना, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि और भी किसानों तक ये मेरा वीडियो पहुंचे और उनको इस वीडियो का लाभ मिले। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जैसा कि आप जानते हैं, कपास को विश्व के अंदर सफेद सोना के रूप में जाना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका है, वो इसका सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत के अंदर गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, एमपी और यूपी, इन राज्यों के अंदर कपास का बहुतायत से उत्पादन होता है। गुजरात राज्य प्रमुख रूप से कपास को उत्पादित करता है। प्रथम स्थान पर गुजरात राज्य। जैसा कि आप जानते हैं, अब जो किसानों ने अपनी सरसों की फसल काट ली है, अपने खेत खाली हो गए, वो अपनी कपास की फसल के लिए खेतों में जुताई कर रहे हैं। जुताई के पश्चात उसमें रोटोवेटर लगाएं, जिससे आपकी आपकी जमीन भुरभुरी हो जाएगी। भुरभुरी होने के पश्चात आप अपने खेत के अंदर जुताई से पहले जिन किसानों के पास गोबर खाद की उपलब्धता है, वो एक एकड़ के अंदर पाँच से छह ट्रॉली खाद है वो डालें। अगर जिन किसानों के पास खाद अवेलेबल नहीं है, वो किसान डेढ़ सौ K G single super phosphate plus पचास के जी यूरिया प्लस चालीस के जी पोटास, इन तीनों प्रोडक्ट को मिक्स मिक्स करके एक एकड़ के अंदर डालें। और इसके बाद आप अपने हल से अपने खेत के अंदर कतारें बना लें, जिससे आप अपनी जो कपास की फसल है उसकी रुपाई आराम से कर सकें। और कतारें इस प्रकार बनाएं जिससे आपके जो कपास की दो कतारों हैं उनके मध्य चार चार फीट, एक कतार से दूसरी कतार के मध्य चार फीट का गैप रहे और दो पौधों के मध्य एक से डेढ़ फीट का गैप रहे, ताकि उसके अंदर होने वाली खरपतवार के लिए आप निराई और गुड़ाई आराम से कर सकें। इसके अलावा आपको अगर खरपतवार नियंत्रण के लिए डालना है तो जब कपास कपास की रुपाई के पश्चात जब अपनी कपास में आप पानी लगाते हैं, उस समय पानी के साथ पेंडीमेथालिन आती है खरपतवार नियंत्रण दवाई, उसका आप प्रयोग अपने खेत के अंदर कर सकते हैं, जिससे आपका कुछ हद तक खरपतवार नियंत्रण हो जाएगा। इस, इसके बाद हम बात करते हैं इसकी मिट्टी के लिए। तो ज़्यादा जो पानी को पकड़ कर रखने वाली होती है वो मिट्टी इसके लिए उपयुक्त नहीं है। भुरभुरी मिट्टी जो कम पानी ऑब्जर्व करती है वो मिट्टी इसके लिए सर्वोत्तम उपयुक्त रहती है। अब हम बात करते हैं इसके लिए मौसम कैसा रहना चाहिए। तो कपास की फसल के लिए आपका मौसम दिन के अंदर तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस के मध्य होना चाहिए। रातें ठंडी होनी चाहिए।
इसके अलावा कपास के लिए ज़्यादा बारिश उपयोगी नहीं है। अगर अपने खेत के अंदर ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा बारिश से आपकी फसल है वो पीली पड़ जाती है। इसके लिए हल्की हल्की बारिश है वो बहुत उपयुक्त रहती है, ज़्यादा पानी भी उपयुक्त नहीं रहता है। कपास की जो फसल है उसका पकने की अवधि है छः माह। छः माह में आपकी फसल पककर तैयार हो जाती है और उसके लगाने का समय होता है अप्रैल के अंतिम सप्ताह से आप 15 जून के मध्य तक आप आराम से अपने खेत के अंदर कपास लगा सकते हैं। और कपास जब आपकी 20 से 25 दिन की हो जाती है तो आप अपनी कपास के अंदर एक जो बैग है यूरिया का वो पानी के साथ डाल सकते हैं। इसके अलावा आप एनपीके प्लस माइक्रोन्यूट्रिएंट है उसका स्प्रे कर सकते हैं, या आप पानी के साथ दे सकते हैं। जब आपकी जो फसल है 45 से 75 दिन की हो जाती है तो आप अपनी फसल के अंदर एक बैग है वो डीएपी का और प्लस पोटास या पोटास के अलावा डीएपी के साथ और कोई माइक्रोन्यूट्रिएंट है वो मिक्स करके भी आप अपनी फसल के अंदर डाल सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों की सबसे बड़ी समस्या आती है फूल गिरने की। तो फूल गिर सबसे ज़्यादा गिरने की शिकायत आती है। अब आपकी फसल के अंदर बोरोन की अगर कमी आ गई है तो आपके फूल गिर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी फसल के अंदर आपने पानी ज़्यादा दे दिया या अगर पानी कम हो गया तो भी आपकी फूल गिरने की समस्या आती है। इसके लिए आप एनपीके या एनपीके उन्नीस उन्नीस या उसके साथ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जिसमें बोरोन समाहित हो, मैग्नीशियम वगैरह, ऐसे प्रोडक्ट को आप अपने पानी के साथ अपनी फसल के अंदर चढ़ा सकते हैं या स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे आपके जो फसल में फूल गिरने की समस्या है उस पर नियंत्रण होगा। सबसे पहले कपास के अंदर फूल बनते हैं, फूल के बाद बोल बनती है, बोल फटने के बाद उसके अंदर कपास बनती है। इसके अलावा कपास की खेती है वो तीन तरीके से कर सकते हैं। आप ड्रिप इरिगेशन से कर सकते हैं, मल्चिंग पद्धति से कर सकते हैं और फव्वारा पद्धति से करते हैं। लेकिन मल्चिंग और ड्रिप इरिगेशन से जो कपास का आपका कॉस्ट है वो ज़्यादा बढ़ जाता है, ये खेती महंगी पड़ती है। तो ज़्यादातर किसान फव्वारा पद्धति ही पद्धति से ही कपास की खेती करना पसंद करते हैं। इसके अलावा आप अपनी कपास की फसल के अंदर अगर फूल, फल या बोल बढ़ाना चाहते हैं तो ह्यूमिक एसिड प्लस एनपीके का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा डेढ़ दो महीने के फसल होने पर फूल और फल बढ़ाने के लिए आप जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि किसान भाई जिनके बोल या फूल या फल कम बन रहे हैं और उनकी कपास बढ़वार बहुत ज़्यादा करी है, तो जो मुख्य तना होता है कपास के अंदर उसको पाँच फीट के समथिंग अगर हो जाता है, उसके बाद आपके मुख्य तने की जो ऊपर की कली है उसको काट के फेंक देना चाहिए, जिससे कपास साइड के अंदर फैलेगी और फूल और जो बॉल है वो बहुत ज़्यादा बनेगी। अब हम बात करते हैं इसकी प्रमुख किस्मों के बारे में। तो इसकी प्रमुख किस्मों में बीटी राशि की सात सौ तिहत्तर और सात सौ छिहत्तर, बीटी अंकुर है। अब हम बात करते हैं बीटी अंकुर की जो तीन हजार अट्ठाईस और बत्तीस सौ चौवालीस। इसके अलावा श्रीराम की बीटी पैंसठ सौ अट्ठासी और चौसठ सौ अट्ठासी, ये प्रमुख किस्में हैं। आपके इलाके के अंदर और भी प्रमुख किस्में चलती चलती होगी जो जड़ गलन और उकटा रोग के प्रति प्रतिरोधी होगी, उनमें रोग कम लगते हैं, उनका प्रयोग आप कर सकते हैं।